आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
प्रश्न दिया गया है, यदि देश का सकल घरेलू उत्पादन जीडीपी 2013 के अंत में डॉलर तीन ट्रिलियन था तो वह 2015 के शुरुआत में कितना रहा है? हमारे पास ऑप्शन दिए गए हैं, ऑप्शन नंबर एक तीन दशमलव दो एक ट्रिलियन, ऑप्शन नंबर दो दो दशमलव आठ आठ ट्रिलियन, ऑप्शन नंबर तीन तीन दशमलव एक दो ट्रिलियन और ऑप्शन नंबर चार दिया गया है तीन ट्रिलियन। देखिए यहाँ पर हम बात करते हैं 2013 में, तो 2013 में के अंत में यानी यहाँ पर यहाँ पर था तीन ट्रिलियन डॉलर। तो 2013 के अंत में कितना था, 2013 तक कितना था यहाँ पर, ये तीन ट्रिलियन डॉलर था। अब इसमें क्या कहा गया है कि 15 के शुरुआत में, 15 के शुरुआत में मतलब हमें निकालना है 2014 के अंत में जितना रहा होगा वही 15 के शुरुआत में रहा होगा। अंत में कितना रहा है, यहाँ पर चार रहा है। चार क्या है, प्रतिशत है, ये प्रतिशत है। यहाँ पर आप देखते हैं वर्ष में सकल घरेलू उत्पादन जीडीपी की वृद्धि दर प्रतिशत में, तो चार प्रतिशत बढ़ गया है क्योंकि प्लस है, चार प्रतिशत बढ़ जाएगा तो कितना हो जाएगा, पहले तीन था अब तीन से बढ़ गया कितना, तीन गुना चार बटे सौ बढ़ जाता है। तो अब हो जाएगा कितना, तीन प्लस बारह बटे सौ आप इसको कह सकते हैं। तो बारह बटे सौ का मतलब हो जाएगा यहाँ पर तीन प्लस दशमलव एक दो यानी तीन दशमलव एक दो ट्रिलियन डॉलर। यहाँ पर ट्रिलियन ट्रिलियन डॉलर हो जाएगा, कितना हो जाएगा, तीन दशमलव एक दो। यही हमारा उत्तर है। ये हमें मिल जाता है 2014 के अंत में, जो जो 2014 के अंत में था वही 2015 के शुरुआत में था, इसलिए हमारा आंसर है ऑप्शन नंबर तीन। धन्यवाद।
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।